नमस्कार, द Cooking Rack में आप सभी का स्वागत है। आज बनाएंगे बाजार से अच्छे गरम मसाले घर में। ये खाने के स्वाद को तो बढ़ाते ही हैं, साथ में ये मसाले हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छे होते हैं। बहुत आसानी से आप इन मसालों को घर में बना सकते हैं। मसाले को बनाने के लिए हमने एक तवे को मीडियम फ्लेम पर गरम कर लिया है। तवा जब गरम हो जाएगा तब फ्लेम को स्लो कर देंगे। अब इस पर रखेंगे दस तेज़पत्ता और दस सूखा लाल मिर्चा। आप इस मिर्चा की जगह काश्मीरी लाल मिर्चा ले सकते हैं। हमने लिया है दस ग्राम दालचीनी, इसे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। इन मसालों को हमें भूनना नहीं है, सिर्फ हमें इसे गर्म करना है। इतना गर्म हमें करना है कि हाथ से इसे हम आसानी से छू सकें। अगर आपके पास धूप का सुविधा हो तो इन मसालों को आप धूप में सुखा सकते हैं। ये मसाला हमारा गर्म हो गया है, देखिए तेज़पत्ता टूट रहा है। तो अब इसे हम प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और वापस से इसी तवे पर डालेंगे तीन बड़े चम्मच धनिया, दो बड़े चम्मच जीरा और इसमें डालेंगे पाँच बड़े चम्मच काली मिर्च, साथ में डालेंगे एक बड़ा चम्मच मोटा सौंफ। इन मसालों को भी हमें उतना ही गर्म करना है जितना हम हाथ से छू सकें। तो ये मसाले भी हमारे गर्म हो गए हैं। अब इन्हें भी ट्रांसफ़र कर लेते हैं उसी प्लेट में। मसालों को कढ़ाई में ना गर्म करें, तवे पर ये बहुत अच्छे से गर्म हो जाते हैं। इन मसालों में होती है नमी, इसलिए हमें इसे गर्म करना पड़ता है ताकि ये अच्छे से पिस जाएं। तवे पर डालेंगे बीस बड़ी इलायची, दस छोटी इलायची और दो बड़े चम्मच लौंग। साथ में डालेंगे दो चक्री फूल और डेढ़ Jaiphal. छः फूल हमने लिया है javitri के। ग्राम में ये मसाले लिखे हैं, आप किराना स्टोर से ग्राम में इसे आसानी से ले सकते हैं। ये मसाले गर्म हो गए हैं, अब इन्हें भी ट्रांसफ़र कर लेते हैं उसी प्लेट में। इन मसालों को अलग-अलग इसलिए भूनते हैं, कुछ मसाले जल्दी गर्म हो जाते हैं, कुछ मसालों को टाइम लगता है। तवे पर डालेंगे दो बड़े चम्मच खसखस, जिसे पोस्ता भी कहते हैं, दो बड़े चम्मच Saha jeera, तीन बड़े चम्मच Kasuri Methi, तीन बड़े चम्मच सूखे गुलाब की पत्ती। इन मसालों को भी उतना ही गर्म करेंगे जितना हम हाथ से छू सकें। मसाले हमारे गर्म हो गए हैं, तो अब हम इसमें डाल देते हैं दो बड़े चम्मच सौंठ पाउडर, जिसे सूखा अदरक भी कहते हैं, एक चम्मच नमक। अगर आपके पास साबुत सौंठ हो तो उसे भी आप इसमें डाल सकते हैं कूट करके। ये मसाले गर्म हो गए हैं, फ्लेम को बंद करेंगे और इन्हें भी प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इस मसाले को अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे। मसाला हमारा ठंडा हो गया है, अब इसे मिक्सी में डालेंगे। तो पहले हम जो बड़े मसाले हैं उन्हें डालेंगे मिक्सी में। तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, लाल मिर्चा, दालचीनी, क्योंकि ये मसाले पीसने में थोड़ा टाइम लेते हैं और छोटे मसाले तो बहुत जल्दी पिस जाते हैं। तो एक बार इन मसालों को ग्राइंड कर लेंगे। इस मसाले को हमने ग्राइंड कर लिया है, बाकी के मसाले इस मिक्सी में डाल देंगे। मसालों को लगातार चलाते हुए ग्राइंड ना करें, थोड़ी देर ग्राइंड करें फिर रुक जाएं, फिर उसके बाद थोड़ी देर ग्राइंड करें ताकि मसाले गर्म ना हो। मसाले हमारे पिस गए हैं। अब इसे ट्रांसफ़र करते हैं छन्नी में और इन मसालों को छान लेते हैं। बहुत ज़्यादा मसाले आप एक साथ ना बनाएं, मसाले उतने ही बनाएं जो 15 से 20 दिनों में ख़त्म हो जाए। मसालों को हमने छान लिया है और जो ये बचे मसाले हैं इसे डालेंगे मिक्सी में और दोबारा से इसे ग्राइंड कर लेंगे। पर एक साथ इसे न ग्राइंड करें, रुक रुक कर ही ग्राइंड करें। अब इसे डालते हैं छन्नी में और इस मसाले को छान लेते हैं। अब आप घर में इतने आसान तरीके से इतना अच्छा मसाला तैयार कर सकते हैं। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। बचे हुए मसाले को आप सूखी सब्जी में यूज कर सकते हैं। मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं बाज़ार से बहुत ही अच्छा बना है ये गरम मसाला और इसमें से बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। इस मसाले को रखते हैं एयरटाइट डिब्बे में। आप इससे जो भी रेसिपी बनाएंगे बहुत टेस्टी बनेगी। इस मसाले को आप एक बार बना लेंगे तो बाज़ार का मसाला आप नहीं लाएंगे। लगा देते हैं इसके ऊपर ढक्कन। आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। ट्राई करने के बाद आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।